नमस्कार दोस्तों, S N ELECTRICAL ACADEMY के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, हम एक बार फिर आपके बीच उपस्थित हुए हैं इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी के 27 जनवरी का 27 जनवरी का जो cbt एग्ज़ाम हुआ है आईटीआई सेकेंड ईयर का ट्रेड थ्योरी का, उन्हीं क्वेश्चनों को लेकर के आपके बीच उपस्थित हुए हैं। ये जो क्वेश्चन हमको कुछ स्टूडेंट ने भेजा हुआ है, जो आपके बीच इसका हम डिस्कशन करेंगे। और जिन स्टूडेंट का 28 जनवरी का पेपर होगा, वो स्टूडेंट इन क्वेश्चनों को अच्छे से ध्यानपूर्वक देखेंगे और समझेंगे। यदि किसी क्वेश्चन पे डाउट हो जाएगा तो हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। और दोस्तों, साथ ही साथ आपसे निवेदन रहेगा कि जो स्टूडेंट इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, आपसे हम निवेदन कर रहे हैं कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, हम न्यू इंडियन में पढ़ाते हैं, उसकी जो और सहयोगी संस्था है, उन सहयोगी संस्था के भी सभी स्टूडेंट और all trade electrician, fitter, welder, diesel man, mechanic के स्टूडेंट से भी अनुरोध करते हैं कि ये इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इस चैनल पे आपको इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी और वर्कशॉप कैलकुलेशन का फुल डिटेल ऑनलाइन क्लास शाम को सात बजे लाने वाले हैं, जिसमें हमको अब तक यूट्यूब द्वारा परमिशन नहीं मिला हुआ है। तो आपसे निवेदन हम करेंगे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में सभी स्टूडेंट सब्सक्राइब कर दें, ताकि हमें यूट्यूब द्वारा परमिशन ऑनलाइन क्लास चलाने के लिए मिल जाए और हम आपको एक घंटा वर्कशॉप कैलकुलेशन और एक घंटा ट्रेड थ्योरी की फुल डिटेल एक सीरीज शाम को चला सकें। तो इन्हीं उम्मीदों के साथ आपसे हम उम्मीद करेंगे कि आप इसका कुछ सकारात्मक हमको रिजल्ट आप देंगे। तो आइए दोस्तों, हम क्वेश्चन देखते हैं कि कौन से क्वेश्चन 27 जनवरी के cbt एग्जाम में इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी के आए हुए हैं और जिन स्टूडेंट का 28 जनवरी को पेपर है वो स्टूडेंट इन क्वेश्चनों को काफ़ी अच्छे से देख करके जाएंगे।
तो आइए, जो पहला क्वेश्चन है वो संतावन नंबर क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है कि आर्मेचर वाइंडिंग प्रतिरोध को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। आर्मेचर वाइंडिंग का प्रतिरोध जो होता है वो कम होता है, या अर्थात एक ओम से कम होता है या एक ओम तक होता है। तो इस प्रतिरोध को मापने के लिए हम कैल्वी कैल्विन ब्रिज का प्रयोग करते हैं, जो ऑप्शन नंबर डी पे दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। मेगर का प्रयोग हम हाई प्रतिरोध मापने के लिए, मतलब मेगा ओम में जो रेजिस्टेंस होता है उसको मेजर करने के लिए मेगा में किया जाता है। यहाँ तक कि इंसुलेशन रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए मेगा का प्रयोग किया जाता है, मेगर का। यदि मल्टीमीटर है तो मल्टीमीटर का दूसरा नाम एवियोमीटर होता है और इसके द्वारा एक साथ करंट, वोल्टेज और रेजिस्टेंस तीनों मेजर कर सकते हैं। तो यहाँ जो होगा वो कैल्विन ब्रिज होगा, क्योंकि आर्मेचर रेजिस्टेंस पूछ रहा है और आर्मेचर का रेजिस्टेंस लगभग लगभग एक ओम से कम ही होता है, इसलिए कैल्विन ब्रिज का प्रयोग करेंगे, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो आज क्वेश्चन आया हुआ था वो अंठावन नंबर, इसमें कह रहा है कि शॉर्ट और ओपन सर्किट के लिए आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। शॉर्ट और open, open circuit test and short circuit test, दोनों प्रकार के आर्मेचर वाइंडिंग का। तो आर्मेचर वाइंडिंग करने के लिए अर्थात यह डीसी मशीन होगी तो इसमें हम बाह्य ग्राउलर का प्रयोग करते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगर यह एसी मशीन रहती और यहाँ स्टेटर कह देता तो आंतरिक ग्राउलर हो जाता। और टोंग टेस्टर का प्रयोग हम लाइव वायर में एसी करंट मेजर करने के लिए टोंग टेस्टर का प्रयोग करते हैं। और मल्टीमीटर का प्रयोग, इसका दूसरा नाम एवियोमीटर होता है, और इसका हम एक साथ करंट, वोल्टेज और रेजिस्टेंस तीनों मेजर करने के लिए करते हैं। फिलहाल यहाँ पे जो कहा था आर्मेचर वाइंडिंग का, इसलिए बाह्य ग्राउलर होगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 232 नंबर, इसमें कह रहा है कि लीकेज करंट प्रोटेक्शन से बचाव हेतु वायरिंग सर्किट के साथ कौन सा सर्किट ब्रेकर प्रयोग किया जाता है लीकेज के साथ। तो इसमें जो सर्किट ब्रेकर होगा ई एल सी बी होगा, अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ओ सी बी का फुल फॉर्म होता है oil circuit breaker, M C B का होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, और एम सी बी का ही अपडेटेड रूप जो इस समय आ गया है M C C B, moulded case circuit breaker.
नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया हुआ था ये 233 नंबर, इसमें कह रहा है कि पावर कट ऑफ के बाद कौन से रिले अपने संपर्कों को बनाए, मतलब कनेक्ट स्थिति में रखता है। तो ये जो रिले होती है वो लैचिंग रिले होती है। लैचिंग रिले की ये विशेषता होती है कि यदि पावर कट हो जाता है तब भी अपने कंटेक्ट को बनाए रखती है। तो इस टाइप की जो रिले होती है वो लैचिंग रिले होती है। ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है लैचिंग रिले, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 206 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि वितरण प्रणाली में वितरकों के लिए सब स्टेशन को कौन सी विद्युत लाइनें जोड़ती है, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन को कौन सा जोड़ता है। तो डिस्ट्रीब्यूशन को फीडर जोड़ता है, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है फीडर, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 207 नंबर भी क्वेश्चन आया हुआ था। इसमें कह रहा है कि आईई नियमों के अनुसार मध्य वोल्टेज घरेलू इंस्टॉलेशन में किन्हीं दो तारों के बीच इंसुलेशन प्रतिरोध कितना होता है। तो ये जो होगा वो एक मेगा ओम से अधिक होगा, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है एक मेगा ओम से अधिक, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 173 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत कौन सा है। गैर परंपरागत का मतलब वह एनर्जी सोर्स जो समाप्त, भविष्य में समाप्त होने वाला नहीं है, और परंपरागत में जो होता है जो भविष्य में समाप्त होने वाला है। जैसे अगर डीजल कहें तो समाप्त होने वाला है, तो ये परंपरागत में आएगा। भाप है ये भी समाप्त होने वाला है, पानी है ये भी समाप्त होने वाला है, लेकिन विंड हवा जो है वो समाप्त होने वाला भविष्य में नहीं है, इसलिए ये गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत के अंतर्गत आएगा, जो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो एक सौ चौहत्तर नंबर भी क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत कौन सा है। ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत, तो ऊर्जा का जो प्राकृतिक स्रोत होता है वो सूर्य होता है, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये एक सौ अड़सठ नंबर, इसमें कह रहा है कि बिजली उत्पादन के लिए भारत में कौन से ईंधन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। मतलब कहने का मतलब है कि भारत में बिजली का जो उत्पादन होता है वो किस ईंधन को जला करके ज़्यादा मात्रा में, सर्वाधिक मात्रा में किया जाता है, तो वो कोयला होता है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है कोयला, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये एक सौ उनहत्तर नंबर, इसमें कह रहा है कि पारंपरिक बिजली उत्पादन कौन सा होता है, मतलब कन्वेंशनल पावर जनरेशन कौन सा है। तो इसमें जो दिया हुआ है ये विंड पावर शक्ति, ये जो होता है गैर परंपरागत होता है, तो गलत हो जाएगा। बी जो है टाइडल पावर जनरेशन, ये भी गैर परंपरागत में होता है, तो ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि परंपरागत का यहाँ पूछा हुआ है। सोलर पावर जनरेशन, ये भी गैर परंपरागत में होता है, तो ये भी गलत हो जाएगा। डी जो है थर्मल पावर जनरेशन, तो ये परंपरागत में होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 170 नंबर, इसमें कह रहा है कि सौर सेल में किस सामग्री का उपयोग किया जाता है। तो सौर सेल में सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। सौर सेल से सिलिकॉन कंडक्टर, सिलिकॉन सेमीकंडक्टर जो होता है उससे सौर सेल में प्रयोग किया जाता है, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो 170 नंबर, इसमें कह रहा है कि सौर सेल में किस सामग्री का उपयोग किया जाता है, वही क्वेश्चन है, सिलिकॉन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया हुआ था वो 171 नंबर, इसमें कह रहा है कि परमाणु ऊर्जा स्टेशन में नाभिकीय विखंडन के लिए प्रयुक्त परमाणु सामग्री का नाम क्या है। तो परमाणु ऊर्जा स्टेशन में नाभिकीय विखंडन में मतलब कि परमाणु, परमाणु पावर प्लांट में इसमें हम ईंधन के रूप में किस सामग्री का प्रयोग करते हैं, तो इसमें होता है यूरेनियम, थोरियम और प्लूटोनियम, तीन मटेरियल का प्रयोग किया जाता है। यहाँ जो आप देखेंगे तो सिलिकॉन दिया है, तो सिलिकॉन तो सेमीकंडक्टर होता है, ये होगा नहीं। और बी पे जो दिया हुआ है थोरियम, तो इसमें प्रयोग जो किया जाता है ईंधन में वो यूरेनियम, थोरियम और प्लूटोनियम होता है। तो इसमें यूरेनियम दिया हुआ है जो ऑप्शन नंबर बी पे दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, थोरियम।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 172 नंबर, इसमें कह रहा है कि फोटोवोल्टाइक सेल बनाने के लिए प्रचुर मात्रा में किस सामग्री का प्रयोग किया जाता है। तो फोटोवोल्टाइक सेल यानी वही सोलर सेल बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाएगा, तो वो एक सेमीकंडक्टर प्रयोग किया जाता है और उस सेमीकंडक्टर का नाम सिलिकॉन होता है, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था 126 नंबर, इसमें कह रहा है कि हाई स्पीड ऑपरेशन के लिए एसी ड्राइव बेहतर क्यों है। एसी ड्राइव की और डीसी ड्राइव में विशेषता ये होती है कि डीसी ड्राइव में ब्रश और कम्यूटेटर दोनों होते हैं, लेकिन एसी मशीन जो होती है ना उसमें ब्रश और कम्यूटेटर नहीं होता है। और साथ ही साथ एसी मशीन का जो स्टार्टिंग टार्क होता है वो हाई होता है। और निर्माण और साइज़ में देखेंगे तो एसी मशीन का साइज़ कम होता है और डीसी मशीन का साइज़ बड़ा होता है। तो यहाँ जो होगा, यहाँ ऑप्शन नंबर डी में आप देखेंगे तो दिया हुआ है कि कोई ब्रश और कोई कम्यूटेटर नहीं, जो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 111 नंबर, इसमें कह रहा है कि इलेक्ट्रिक ड्राइव का क्या है, इलेक्ट्रिक ड्राइव क्या है। इलेक्ट्रिक ड्राइव जो होती है वो जनरेटर के लिए प्राइम मूवर के रूप में उपयोग किया जाने वाला उपकरण होता है, जो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था वो 112 नंबर, इसमें कह रहा है कि डीसी ड्राइव बीओपी का फुल फॉर्म क्या होगा। तो बीओपी का फुल फॉर्म जो होता है वो बेसिक ऑपरेशन पैनल होता है, जो ऑप्शन नंबर बी पे दिया हुआ है, बेसिक ऑपरेशन पैनल, यानी ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन, ये एक पचहत्तर नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें कह रहा है कि परिपथ में एक्स अंकित डिवाइस का नाम क्या है, इस डिवाइस का नाम पूछा है। इसमें सब डिवाइस का आप देख लीजिए, ये जो फिगर है ये ऐसी आकृति आती है, तो ये जो संरचना बनी है वो ओवरलोड कॉइल की है, और ये जो है इसको कहते हैं हम एनो, नॉर्मल ओपन।
और इसको कहते हैं एनसी नॉर्मल क्लोज, और इसको कहते हैं एक्सिलरी कॉन्टेक्टर। तो यहाँ जो कह रहा है इसको पूछा है, मतलब ये ड्राइंग इसकी बनेगी, अर्थात ये जो है ओवरलोड कॉइल है। ऑप्शन जो दिया हुआ है ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है ओवरलोड कॉइल, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट ये क्वेश्चन पूछा गया था, ये सत्तर नंबर, इसमें कह रहा है कि लाल, नीला, काला अंकित किए गए कंडक्टर के रूप में से कौन सा आपूर्ति इंगित करता है। तो इसमें रेड जो होता है वो पॉजिटिव हो जाता है, नीला जो है वो निगेटिव हो जाता है, और ब्लैक जो होता है वो प्रोटेक्शन के लिए हो जाता है, भूसंपर्कन हो जाता है। तो ये किस प्रकार के सप्लाई है? तो ये डीसी सप्लाई है और तीन वायर सप्लाई है। तो ऑप्शन नंबर ए जो दिया हुआ है वो supply DC three wire system, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था वो एक सौ इकहत्तर नंबर, इसमें कह रहा है कि तारों को गुच्छित करने के लिए कौन से केबल बांधों का उपयोग किया जाता है। तो इसके लिए नायलॉन बांध का उपयोग किया जाता है, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, पैनल बोर्ड में असेंबली में किस उपकरणों से बचा जा सकता है। पैनल बोर्ड में जो उपकरण लगाए जाते हैं वो ड्रेन रेल पे लगाए जाते हैं, जैसे आइसोलेटर, सर्किट ब्रेकर, इस प्रकार के जो भी इंस्ट्रूमेंट हुए लगाए जाते हैं, और उस पैनल बोर्ड के द्वारा मोटर जनरेटर को सेफ्टी पूर्वक संचालित किया जा सकता है। तो उसमें जो उपकरण होता है सेंसर, उस सेंसर से बचा जा सकता है। तो ऑप्शन जो ए दिया हुआ है सेंसर, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दिया है वो एक सौ इक्यावन नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि transistor V one V two, transistor V one V two में परिवर्तन से कुल टर्न ऑन टाइम क्या होगा। तो टोटल टर्न ऑन टाइम जो होगा ये प्लस ये दोनों का योगफल हो जाता है। तो ऑप्शन में जो, जो देख रहे हैं C number, total turn on time जो होगा T D plus T R होगा, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बावन नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि बिंदु संपर्कन विकसित डिफ्यूजन और मिश्र धातु जंक्शनों के तरीकों का उपयोग करके किस उपकरण का निर्माण किया जा सकता है।
तो वो जो होता है वो ट्रांजिस्टर होता है, जो ऑप्शन नंबर डी पे दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बयालीस नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि कौन सा दोलक उच्च सटीक स्थिर आवृत्ति को माप सकता है या कांस्टेंट हाई फ्रिक्वेंसी प्रदान कर सकता है। तो वो जो होता है ऑक्सीलेटर होता है, और ऑक्सीलेटर में जो टाइप होता है वो हार्टले ऑक्सीलेटर होता है। मतलब हार्टले ऑक्सीलेटर में कांस्टेंट फ्रिक्वेंसी और हाई फ्रिक्वेंसी प्रयोग करने के लिए हार्टले ऑक्सीलेटर का प्रयोग किया जाता है। इसलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है हार्टले ऑक्सीलेटर, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्रिस्टल ऑक्सीलेटर का प्रयोग हम वहाँ करते हैं जहाँ पे हम केवल कांस्टेंट फ्रिक्वेंसी की आवश्यकता होती है, केवल कांस्टेंट फ्रिक्वेंसी, नियत फ्रिक्वेंसी, वहाँ पे हम क्रिस्टल ऑक्सीलेटर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आया हुआ था, इसमें आप क्वेश्चन नंबर मिट गया है, आप इसको देखिए ये कौन सी डिवाइस है और ये किस पर टाइप से प्रयोग की जा रही है। तो ये जो है ना, ये ट्रांजिस्टर है और इसमें ये बायसिंग की गई है, मतलब ये दोनों तरीके से ऑपरेट होगी, एक पॉजिटिव से और निगेटिव से। मतलब इसको ऑन भी करेंगे तो ऑपरेट होगी और ऑफ भी करेंगे तो ऑपरेट होगी। मतलब यह युक्ति जो है एक स्विच की भांति ऑपरेट हो रही है। तो ऑप्शन नंबर ए में जो दिया हुआ है स्विच, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन 22 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। 22 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि डिजिटल संकेतों सर्किट में बाइनरी कोडेड डेसिमल प्रणाली का उद्देश्य करने का क्या है। तो आप देख रहे होंगे कि इस प्रणाली जो होती है वो टोटल चार टाइप की होती है। पहला जो होता है वो डेसिमल होता है, बाइनरी होती है, ऑक्टल होता है और हेक्साडेसिमल होता है। डेसिमल संख्या का जो रेडिक्स होता है वो 10 होता है, बाइनरी का रेडिक्स जो होता है 2 होता है और ऑक्टल का रेडिक्स जो होता है वो 8 होता है और हेक्साडेसिमल का रेडिक्स जो होता है वो 16 होता है। अब इसमें डिजिटल सर्किट में डेटा संग्रहण में जो प्रयोग किया जाता है वो बाइनरी संख्या प्रयोग की जाती है। तो बाइनरी संख्या का प्रयोग हम डेटा संग्रहण में प्रयोग करते हैं। ऑप्शन जो दिया हुआ है ए, वो डेटा इनपुट संग्रहित करने में, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये आया हुआ था, ये तेईस नंबर, इसमें कह रहा है कि सत्य तालिका किस लॉजिक गेट को संदर्भित करता है। ये इसका दो इनपुट हो गए हैं, ए और बी, दो ए इनपुट है, ये इसका आउटपुट है y equal to A into B. तो आप ध्यान से देखेंगे कि जब गेट हम बताए थे तो उस गेट में y equal to A into B किसका होता है, तो ये एंड गेट का होता है। ये जो कंडीशन है इस दिया भी यही है आउटपुट में, तो ये एंड गेट हो जाएगा, A and D AND gate. तो इसका जो ऑप्शन जो दिया हुआ है पहला और गेट, और गेट का यहाँ अगर रहता तो आउटपुट में A Y equal to A plus B रहता, तो ये और गेट का हो जाता। नोट गेट रहता तो इसके लिए y equal to ए पर बार हो जाता। नोट गेट का दूसरा नाम जो होता है वो इन्वर्ट गेट होता है, और नोट गेट की ये विशेषता होती है कि जो इसके इनपुट में आप दे रहे हैं उसका ठीक अपोजिट इसके आउटपुट पे आप पाएंगे। तो इसका ऑप्शन कटा हुआ है, फिलहाल आप याद रखिएगा कि यहाँ y equal to output में a into B दिया हुआ है, तो ये जो गेट बनेगा ये एंड गेट बनेगा, इसलिए एंड इसका गेट सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था, ये तेईस नंबर, इसका पीडीएफ बनाते वक्त ऑप्शन कट गया है, इसका हम बता देते हैं, आप समझ लीजिए। इसमें कह रहा है कि एक दोलन सर्किट में अनुनाद आवृत्ति की गणना करने का फॉर्मूला क्या होता है। अनुनाद का मतलब होता है कि वह फ्रिक्वेंसी जिस पर एक्सएल और एक्ससी आपस में बराबर हो जाए, ये अनुनाद का कंडीशन होता है। अब इसमें Z बराबर आर भी अनुनाद का ही कंडीशन होता है। तो यहाँ पे अनुनाद फ्रिक्वेंसी पूछा है तो रेजोनेंस फ्रिक्वेंसी इक्वल टू होता है one upon two pi under root L C होता है। ये अनुनाद फ्रिक्वेंसी का फॉर्मूला होता है, इसी फॉर्मूले का आपको याद रखना है। F R equal to one upon two pi under root L C. L जो है इंडक्टर है और सी जो है कैपेसिटर है। यहाँ जो क्वेश्चन में सोलह नंबर में ऑप्शन मिट गया है पीडीएफ बनाते वक्त, तो इसको आप लोग अपनी कॉपी में भी नोट डाउन कर सकते हैं। यहाँ से अब ये क्वेश्चन लगातार आए हुए हैं। ये जो क्वेश्चन एक नंबर में पूछा गया था कि प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए किस अवरोधक का प्रयोग किया जाता है। प्रकाश की तीव्रता को हम मापने के लिए एलडीआर का प्रयोग करते हैं। ये जो पूरे ए, बी और सी और डी ऑप्शनों में दिए हैं, ये सभी प्रकार के एक रजिस्टर ही होते हैं। इस सब का हम डिस्कशन कर देते हैं। फिलहाल यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए किस प्रकार के अवरोधक का प्रयोग किया जाता है, तो वो एलडीआर होता है। एलडीआर का फुल फॉर्म जो होता है लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर। इसका मतलब है कि एलडीआर पे जब हम लाइट डालते हैं तो लाइट की तीव्रता यदि बढ़ती जाती है तो एलडीआर का जो रेजिस्टेंस होगा वो घटता जाएगा। ठीक, यानी ये लाइट सेंसिटिव मटेरियल है या इंस्ट्रूमेंट है। तो एलडीआर का जो फुल फॉर्म हुआ लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर। और ध्यान रखिएगा जब इस पर लाइट की तीव्रता बढ़ती जाएगी तो इसका रेजिस्टेंस घटता जाएगा। तो यहाँ जो होगा प्रकाश की तीव्रता को मापने वाला जो अवरोधक होगा एलडीआर होगा, लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर होगा, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अब इसमें दिया हुआ है बीडीआर। बीडीआर जो है ना वोल्टेज माप मेजर करने का काम करता है और इसका फुल फॉर्म जो होता है बीडीआर का वोल्टेज डिपेंडेंट रजिस्टर। इसका मतलब ये हुआ कि जब इस पे हम वोल्टेज को बढ़ाते जाएंगे तो इसका रेजिस्टेंस घटता जाएगा और जब हम वोल्टेज को घटाएंगे तो रेजिस्टेंस बढ़ता जाएगा। इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा वोल्टेज डिपेंडेंट रजिस्टर होता है। और ये जो होता है एनटीसी, ये जो होता है निगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट, और इसमें मटेरियल आते हैं, इसमें जो आएंगे सेमीकंडक्टर और इंसुलेटर, दोनों मटेरियल जो आते हैं वो एनटीसी के अंतर्गत आते हैं। और एनटीसी का फुल फॉर्म जो होता है निगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है और एनटीसी का दूसरा नाम सेंसीटर भी होता है। नेक्स्ट जो ऑप्शन दिया है पीटीसी, इसको कहते हैं पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट, और इसमें धातुएं आती हैं जैसे एल्युमिनियम, कॉपर, जिंक, जो भी इस प्रकार की धातु, केवल धातु जो है वो पीटीसी के अंतर्गत आती है। और पीटीसी का full form positive temperature coefficient होता है। और पीटीसी के एक और दूसरे नामों से भी जाना जाता है, उसका नाम जो होता है सेंसीटर होता है। तो उम्मीद करते हैं कि इसके चारों ऑप्शन आपको समझ में आए होंगे। ये कंपटीशन एग्जाम के लिए भी ये वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था वो दो नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि सिलिकॉन सेमीकंडक्टर डायोड किस डायोड को इंगित करता है। तो ध्यान से देखिएगा, इसमें दो ही कोडिंग होती है, अगर ए कोडिंग है और बी, तो बी जो कोडिंग होती है वो सिलिकॉन के लिए होती है, अगर ए कोडिंग रहता तो वो जर्मेनियम के लिए होता। तो ये आप यहाँ देखेंगे कि सिलिकॉन के लिए पूछा है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है बी वाई एक सौ छब्बीस, यानी बी जो कोडिंग करेगा ना वो सिलिकॉन को करेगा, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है तीन नंबर, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि फुल वेव रेक्टिफायर का इनपुट रिपल फ्रिक्वेंसी क्या होगा। एक देखिए ध्यान दीजिएगा, एक हाफ वेव होता है और एक फुल वेव होता है। फुल वेव में दो टाइप होते हैं, एक सेंटर टैप्ड होता है और एक ब्रिज होता है। यदि हाफ वेव में फ्रिक्वेंसी एफ है तो फुल वेव के सेंटर टैप्ड में भी टू एफ होगी और ब्रिज में भी टू एफ होगी। यहाँ जो कहा है कि फुल वेव के इनपुट रिपल में, मतलब फुल वेव में पूछा है लेकिन ये नहीं कंफर्म किया कि सेंटर टैप्ड में पूछा है कि ब्रिज में पूछा है, लेकिन दोनों का यहाँ सेम फ्रिक्वेंसी होती है, इसे आप टू एफ रखेंगे। ऑप्शन नंबर जो देख रहे हैं सी में F input equal to two F input, मतलब उसका दोगुना होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये चार नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि एक संधारित्र घटक कौन सा है, मतलब इसमें एक्टिव कंपोनेंट की बात कर रहा है। एक्टिव कंपोनेंट वो कंपोनेंट होते हैं जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में प्रयोग किए जाते हैं, वो एक्टिव कंपोनेंट होते हैं। और जो इलेक्ट्रिकल सर्किट में प्रयोग किए जाते हैं वो पैसिव कंपोनेंट में आते हैं। और पैसिव कंपोनेंट में तीन मटेरियल तीन आते हैं, R R L C, resistor, inductor और कैपेसिटर आता है। और यहाँ एक्टिव कंपोनेंट पूछा है तो एक्टिव इंडक्टर है, ये पैसिव कंपोनेंट है, रजिस्टर ये भी पैसिव कंपोनेंट है, कैपेसिटर ये भी पैसिव है, ट्रांजिस्टर जो है ना वो एक्टिव कंपोनेंट है क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में प्रयोग किया जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये पाँच नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि कौन सा अक्षर यौगिक पदार्थ कैडमियम सल्फाइड को इंगित करता है, तो ऑप्शन जो होगा ना वो डी ऑप्शन होगा, आर से हम इसको इंगित करते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो 212 नंबर, इसमें कह रहा है कि एकल चरण मोटर का कार्य क्या होता है, मतलब सिंगल फेज इंडक्शन मशीन जो है वो किस प्रिंसिपल पे काम करती है। तो सिंगल फेज इंडक्शन मशीन जो है वो लेंज के नियम पे काम करती है, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अब इसमें जूल का जो नियम है तो जूल का नियम हीट से संबंधित होता है और H equal to I square R T होता है।
आ, सी जो है ऑप्शन, ये फैराडे का विद्युत अपघटन जो नियम है ये सेल और बैटरी पे लागू होता है। और डी जो है फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण नियम, ये जनरेटर और अल्टरनेटर पर प्रयोग किए जाते हैं। फिलहाल सिंगल फेज का पूछा था इसलिए यहाँ लेंज का नियम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 213 नंबर, इस क्वेश्चन में कह रहा है कि आप इसकी ड्राइंग देख करके आप बताएंगे कि ये कौन सी सिंगल फेज में मोटर है। आप यहाँ देख रहे होंगे कि ये सप्लाई दिया जा रहा है और ये इसका फेज है, ये इसका न्यूट्रल है। फेज के साथ सेफ्टी पर्पज से हम फ्यूज को लगाते हैं और इस सप्लाई के पैरेलल में ये एक बाइंडिंग है, इस बाइंडिंग को हम रनिंग बाइंडिंग या मेन बाइंडिंग कहते हैं और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं ई वन you to से। और सप्लाई के सीरीज में ये एक बाइंडिंग गई है, ये बाइंडिंग को कहते हैं हम स्टार्टिंग वाइंडिंग या एक्सिलरी वाइंडिंग और इसको हम डिनोट करते हैं जेड वन जेड टू से। और इस स्टार्टिंग वाइंडिंग के सीरीज में एक कैपेसिटर लगाया गया है और कैपेसिटर के बाद यहाँ कोई सेंट्रीफ्यूगल स्विच नहीं लगाया गया है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो रनिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग है, ये दोनों वाइंडिंग स्टार्टिंग से लेकर के रनिंग तक अंत तक दोनों वाइंडिंग लगातार सप्लाई से कनेक्ट ही रहेगी। मतलब इसमें ये कैपेसिटर हुआ, अस्थायी रूप से कैपेसिटर लगा हुआ है क्योंकि सेंट्रीफ्यूगल स्विच नहीं लगा है। अगर सेंट्रीफ्यूगल स्विच लगा रहता तो इसको मोटर को 75 से 80 परसेंट गति प्राप्त कर लेती तो उस समय डिस्कनेक्ट करने का काम करता, जो है नहीं। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि ये कैपेसिटर जो लगा हुआ है ये अस्थायी रूप से कैपेसिटर लगा हुआ है। तो इस सिंगल फेज मशीन का जो नाम होगा अस्थायी कैपेसिटर मोटर, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है अस्थायी कैपेसिटर मोटर, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसका जो क्वेश्चन नंबर है और क्वेश्चन है वो दोनों पीडीएफ बनाते वक्त मिट गया है। आप ध्यान से देखिएगा, इसका फिगर देख लीजिए, इसका समझ में आ जाएगा। और ये क्वेश्चन आया हुआ है, ये क्वेश्चन भी रिपीट होने की उम्मीद है। आप देखेंगे कि ये जो बाइंडिंग है ये हेक्सागोनल बाइंडिंग की गई है और पूर्ण रूप से इसमें डाल दी गई है इसके स्लॉट में। तो इस वाइंडिंग का जो नाम होगा वो होल कॉइल वाइंडिंग होगा, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है होल कॉइल वाइंडिंग। सॉरी दोस्तों, बी ऑप्शन में दिया हुआ है होल कॉइल वाइंडिंग, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन दो तीन तीन बार ये रिपीट हुआ है क्वेश्चन। इसमें कह रहा है कि डीसी जनरेटर के ये किस भाग को दिखाया गया है, इस जनरेटर के भाग को देख करके इसका नाम बताना है। तो इस भाग को कहेंगे आप फ्रेम, या इसी को कहेंगे बॉडी, या इसी को कहेंगे योक। इस जो चित्र में दिखाया गया पार्ट है इसको तीन नामों से जानते हैं, याद रखिएगा। इसको कहते हैं बॉडी या योक या फ्रेम, तीन नाम से जानते हैं। ऑप्शन जो दिया हुआ है स्टेटर, स्टेटर इसके अंदर वाइंडिंग की जाती है, पोल ध्रुव ये भी इसके अंदर वाले पार्ट में, पोल शू इसके अंदर पोल के वाइंडिंग जब फील्ड वाइंडिंग होगी इसके नीचे में ये पोल शू लगाया जाता है ताकि इस वाइंडिंग को सपोर्टिंग का काम करता है और एयर गैप में फ्लक्स को समान रूप से वितरित करने का काम पोल शू का होता है। यहाँ जो होगा बॉडी फ्रेम या योक, जो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये 255 नंबर भी क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि अल्टरनेटर के किस भाग को दिखाया गया है। ये अल्टरनेटर का जो भाग है ये, ये रोटर है, और रोटर में अल्टरनेटर में रोटर जो होते हैं दो प्रकार के लगाए जाते हैं, एक सिलेंड्रिकल रोटर लगाया जाता है और एक सेलिएंट रोटर लगाया जाता है। तो उसमें ये जो रोटर दिखाया गया है ये सेलिएंट रोटर है। क्यों? क्योंकि जो इसका व्यास है वो ज़्यादा है और अक्षीय लंबाई जो है वो कम है। तो ऑप्शन जो होगा ये सी ऑप्शन हो जाएगा, सेलिएंट पोल रोटर। और इसकी विशेषता होती है कि ये लो एंड मीडियम स्पीड पे चलाए जाते हैं। इसकी रेटिंग जो होती है 375 आरपीएम से 1000 आरपीएम पर यही रेटेड किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था, नंबर यहाँ मिटा हुआ है। इसमें कह रहा है कि सिंक्रोस्कोप मेथड किसको कहते हैं। तो सिंक्रोस्कोप मेथड वो होता है जिसपे दो मशीनें आपस में सिंक्रोनाइजिंग में चलती हो, मतलब जिसकी फ्रिक्वेंसी समान हो, फेज क्रम समान हो, फेज एंगल समान हो और वोल्टेज अनुपात समान हो। ऑप्शन जो यहाँ देखा गया है कि सिंक्रोस्कोप, सिंक्रोस्कोप क्यों है, तो यहाँ जो ऑप्शन डी में दिया है कि समानता के लिए सही तंतु संकेत देना, मतलब पैरेलल का संकेत देना ही सिंक्रोस्कोप होता है, जो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दो जो दो सौ चौंसठ नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें कह रहा है कि अल्टरनेटर के रोटर को डीसी प्रदान करने वाले उपकरण को क्या कहते हैं। ये जो डीसी प्रदान करता है अल्टरनेटर में, ये शंट जनरेटर या कंपाउंड जनरेटर होता है और ये 250 वोल्ट अपने आउटपुट पर ये देता है और अल्टरनेटर के ये शाफ्ट पर ही लगा रहता है। इसी को कहते हैं हम उत्तेजक, क्योंकि अल्टरनेटर की फील्ड वाइंडिंग को ये एक्साइटिंग उत्तेजित करने का काम करता है, इसलिए हमें इसे कहते हैं एक्साइटर।
ऑप्शन जो ए दिया हुआ है उत्तेजक एक्साइटर, इसलिए ऑप्शन नंबर ए ही सही हो जाएगा। इन्वर्टर जो होता है वो डीसी टू एसी कन्वर्ट करने का काम करता है और कन्वर्टर जो होता है वो एसी टू डीसी या डीसी टू एसी दोनों में करता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 228 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि किस एकल कला की मोटर में टैप फील्ड स्पीड कंट्रोल विधि का उपयोग किया जाता है। तो ये जो होगा ये यूनिवर्सल मोटर होगी, जो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, क्योंकि फील्ड टैपिंग विधि जो होती है ना वो सीरीज मोटर में की जाती है और सीरीज मोटर के ठीक समान यूनिवर्सल मोटर होती है, इसलिए इसका हम प्रयोग करेंगे यूनिवर्सल मोटर का। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था और ये वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन है दो सौ उनतीस नंबर, इसमें कह रहा है कि खाद्य मिक्सर में किस प्रकार के एकल चरण प्रेरण मोटर का उपयोग किया जाता है। खाद्य मिक्सर हुआ, इसमें जो मोटर प्रयोग की जाएगी वो यूनिवर्सल मोटर प्रयोग की जाएगी, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है यूनिवर्सल मोटर, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। शेडेड पोल मोटर का प्रयोग खिलौनों में किया जाता है। रिपल्सन मोटर का प्रयोग हम ग्राइंडर में कर सकते हैं और अस्थायी कैपेसिटर मोटर का प्रयोग छत पंखों में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था वो दो सौ उनतीस नंबर, इसमें कह रहा है कि एकल चरण प्रेरण मोटर की स्टार्टिंग और रनिंग बाइंडिंग के बीच का एंगल कितना होता है। सिंगल फेज मोटर में ये सप्लाई हो जाती है, रनिंग बाइंडिंग है और ये स्टार्टिंग बाइंडिंग है, ये कैपेसिटर है और ये सेंट्रीफ्यूगल, इसके बीच का जो एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है, अर्थात 90 डिग्री होगा, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। 120 डिग्री जो होता है ना वो तीन फेज मशीनों में प्रत्येक फेज के बीच का एंगल जो होता है आर वाई बी में प्रत्येक फेज का अंतर जो होगा वो 120 डिग्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था वो 223 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि सार्वभौमिक मोटर का उपयोग क्या है। फिर क्वेश्चन को दूसरे तरीके से पूछ दिया, इसमें कह रहा है कि यूनिवर्सल मोटर का यूज क्या है, तो फूड मिक्सचर में उपयोग है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। टेली प्रिंटर में जो होता है ना वो स्टेपर मोटर का प्रयोग किया जाता है। कंप्रेसर और जेट में जो है ना कैपेसिटर स्टार्ट मोटर भी प्रयोग कर सकते हैं और इसको रिपल्सन मोटर भी प्रयोग कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ यूनिवर्सल मोटर का एप्लीकेशन पूछा था तो वो फूड मिक्सचर हो जाएगा।
ये नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था 127 नंबर। इसमें कह रहा है कि मोटर के स्टेटर में कुल विद्युतीय डिग्री की गणना कीजिए। Total electrical degree, total electrical degree equal to होता है 180 इंटू पोल। ध्यान रखिएगा, total electrical degree equal to 180 into pole होता है। तो यहाँ ऑप्शन जो आप देखेंगे वो डी ऑप्शन में देखेंगे कि कुल विद्युतीय डिग्री इक्वल टू 180 इंटू पोल, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये फाइव नंबर भी क्वेश्चन आया हुआ था। इसमें कह रहा है कि ईएमएफ की गणना करने के लिए किस फार्मूले का प्रयोग किया जाता है मोटर में। तो मोटर हो तो इसमें टर्मिनल वोल्टेज इक्वल टू होता है E B plus I A R A. थोड़ा सा इसमें ध्यान देने वाली बात है कि ये जो है ये मोटर के लिए है, जब यहाँ पे हम माइनस यूज करेंगे ना तो ये जनरेटर के लिए हो जाता है। तो इसमें बैक ईएमएफ पूछा है, अर्थात इसको हम मोटर के लिए यहाँ कहा है तो यहाँ प्लस यूज करेंगे और इसको इधर लेके आएंगे, तो मतलब ये फार्मूला बन जाएगा E B equal to V minus I A R A हो जाएगा। ये जो ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है यहाँ, यहाँ, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये छः नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि इस भाग में एक्स से दिखाए गए भाग का क्या नाम है। तो ये एक्स से दिखाए गए भाग का नाम पोल शू है, और इस पोल शू का काम होता है इस पोल के ऊपर जो बैंडिंग होती है उस बैंडिंग को सपोर्टिंग करने का काम इस पोल शू का होता है। और पोल शू का एक और काम होता है कि एयर गैप में फ्लक्स को समान रूप से वितरित करने का काम, मतलब समान रूप से फैलाने का काम एयर गैप में पोल शू का ही होता है। इसलिए एक्स से दिखाई गई जो आकृति का नाम है वो पोल शू है, जो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये बयालीस नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि डीसी जनरेटर के किस प्रकार के वोल्टेज गतिज रूप से प्रेरित होते हैं। तो डीसी जनरेटर हो, अल्टरनेटर हो, इसमें जो प्रेरित ईएमएफ होता है वो गतिज प्रेरित ईएमएफ होता है। और ट्रांसफार्मर हो, उसमें जो प्रेरित ईएमएफ होता है वो स्टैटिक ईएमएफ होता है। यहाँ पीडीएफ बनाते वक्त ऑप्शन मिट गया है, आप याद रखिएगा कि डीसी जनरेटर में जो ईएमएफ जनरेट होगा वो गतिज प्रेरित ईएमएफ होगा।
ये क्वेश्चन जो दिया हुआ है ये छियालीस नंबर, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि क्यों pole core stopping DC generator में पटलित की जाती है, मतलब कि डीसी जनरेटर में कोर को पटलित लेमिनेशन क्यों किया जाता है। तो इसमें एडी करंट लॉस को कम करने के लिए पतली पतली पत्तियों में बनाया जाता है। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि मशीन में जब एडी करंट लॉस होगा तो मशीन में हीट हो जाएगा और हीट होने पर वाइंडिंग डैमेज हो जाएगी। तो इस रक्षा के लिए ही मोटर में पत्तियों को लेमिनेशन पतली पतली करके बनाया जाता है, जो इसमें ऑप्शन नंबर डी में था, लेकिन यहाँ भी पीडीएफ बनाते वक्त ऑप्शन मिट गया है। याद रखिएगा eddy current loss, option number D सही हो जाएगा, एडी करंट लॉस। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये, नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये, ये एक नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि ये एक्स से दिखाए गए भाग का क्या नाम है। तो ये जो है आर्मेचर है, आर्मेचर से जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा इस कम्यूटेटर के माध्यम और ब्रश के माध्यम से वह सर्किट को भेजा जाता है। तो ये जो पार्ट दिख रहा है इसे हम कहते हैं कम्यूटेटर राइजर या लग। तो ऑप्शन जो होगा ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है कम्यूटेटर राइजर, इसका दूसरा नाम याद रखिएगा, इसे लग भी कहते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दो नंबर भी आया हुआ था, इसमें कह रहा है कि इस, इस डीसी जनरेटर के किस भाग को दिखाया गया है। आप ध्यान से देखिएगा तो इसे आर्मेचर है और ये सीरीज फील्ड वाइंडिंग है, इन दोनों के समानांतर में ये शंट फील्ड वाइंडिंग लगाई गई है। यहाँ से क्लियर हो गया कि ये लांग हो गया और लांग में भी ये कौन टाइप का है, तो इसकी करंट इधर जा रही है, इसकी करंट इधर जा रही है, करंट की डायरेक्शन अपोजिट हो गई, तो ये लांग तो है लेकिन डिफरेंशियल है, अगर समान दिशा में जाती तो कम्युलेटिव होता। ऑप्शन जो ए दिया हुआ है डिफरेंशियल लांग शंट जनरेटर, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था ये दो सौ तिरानवे नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि तुल्यकालिक मोटर में डैम्पर वाइंडिंग का उद्देश्य क्या है। तुल्यकालिक मोटर में डैम्पर वाइंडिंग का उद्देश्य होता है यदि मोटर में लगातार भार में परिवर्तन होता है तो उसमें हंटिंग इफेक्ट उत्पन्न हो जाता है, मतलब उसका रोटर वाइब्रेट करने लगता है। उसी दोष को दूर करने के लिए हम डैम्पर वाइंडिंग का प्रयोग करते हैं। इसमें क्या करते हैं कि इसके पोल के अंतिम भाग पे हम होल करके इसमें कॉपर की छड़ें डाल देते हैं, इसी को हम डैम्पर वाइंडिंग करते हैं। ऐसा करने से अगर मोटर पे भार में परिवर्तन होता है तो उसके रोटर वाइब्रेट नहीं करता है।
तो यहाँ जो है ऑप्शन जो है मोटर को हंटिंग इफेक्ट से बचाने के लिए और सिंक्रोनस मोटर में इसका एक और यूज होता है, मोटर को स्टार्टिंग करने में भी प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पावर फैक्टर सुधारने में ये नहीं होगा, फील्ड वाइंडिंग को उत्तेजित ये भी नहीं होगा, नियत गति बनाए रखना ये भी नहीं होगा, मोटर को शुरू करने में तो ये भी एक सिंक्रोनस मोटर में इसका एक यूज होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि दो सौ चौरानवे नंबर, इसमें कह रहा है कौन सा कन्वर्टर में उच्चतम दक्षता होती है, मतलब हाई इफिशियंसी वाला कौन सा कन्वर्टर होता है, तो एस सी आर होता है। एस सी आर जो होता है हाई इफिशियंसी वाला होता है क्योंकि इसमें मूवेबल कोई पार्ट नहीं होता है और इसका फुल फॉर्म जो होता है सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर। इसमें मेन इफिशियंसी उच्चतम होने का कारण यही है कि इसमें मूवेबल पार्ट नहीं होता है, बाकी में मूवेबल पार्ट होने की वजह से इसकी इफिशियंसी इसकी तुलना में कम हो जाती है। इसलिए यहाँ पे जो होगा ए ऑप्शन होगा सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर कन्वर्टर, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये दो सौ पंचानवे नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि कैसे तुल्यकाली मोटर को पावर फैक्टर को सुधार में प्रयोग किया जाता है। तो सुधार में पावर फैक्टर तुल्यकाली मोटर को करेंगे तो उसको उसके फील्ड एक्साइटेशन में हम बदलाव करेंगे तो वो तुल्यकाली मोटर पावर इम्प्रूवमेंट में प्रयोग की जाएगी। ऑप्शन जो ए है लाइन वोल्टेज में बदलाव नहीं, बी जो है फील्ड उत्तेजना में बदलाव, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा क्योंकि इसके फील्ड एक्साइटेशन को हम बढ़ा घटा करके इसको लीडिंग लैगिंग और यूनिटी पावर फैक्टर पे चलाते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो दो सौ इक्यासी नंबर, इसमें कह रहा है कि जो इन्वर्टर और कन्वर्टर दोनों के रूप में कार्य करता है वो कौन सा कन्वर्टर होता है। ध्यान रखिएगा जो इन्वर्टर और कन्वर्टर दोनों के रूप में काम करता है वो तुल्यकाली कन्वर्टर होता है, जो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है तुल्यकाली कन्वर्टर, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था ये दो सौ बयासी नंबर, इसमें कह रहा है कि इन्वर्टर का कार्य क्या होता है। इन्वर्टर का प्रयोग हम DC, DC to AC convert करने के लिए प्रयोग करते हैं कन्वर्टर का। इसमें कन्वर्टर का ध्यान रखिएगा, कन्वर्टर का काम होता है डीसी टू एसी कन्वर्ट करना, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। एसी टू डीसी करने का काम रेक्टिफायर का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था ये दो सौ तिरासी नंबर, इसमें कह रहा है कि कौन सा परिवर्तक उपकरण ओवरलोड किया जा सकता है। ओवरलोड जो किया जा सकता है वो रोटरी कन्वर्टर होता है।
रोटरी कन्वर्टर जो होता है, जो ऑप्शन नंबर बी पे दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। सॉरी दोस्तों, गलत होगा, ये नहीं होगा। ओवर, यहाँ कह रहा है कि ओवरलोड से किया जा सकता है तो ये दिष्टकारी यूनिट होता है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, ऑप्शन यहाँ ए सही होगा। ओवरलोड किया जा सकता है तो दिष्टकारी यूनिट किया जा सकता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही होगा, बी नहीं होगा, बी गलत होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये 278 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। ये कन्वर्टर का नाम क्या है? ये फिगर से देख करके आपको बताना है कि कन्वर्टर का नाम क्या है। यहाँ देखेंगे आप थ्री फेज सप्लाई दिया जा रहा है और यहाँ पे हमको आउटपुट में डीसी मिल रहा है। इसमें ध्यान देना है कि ये जो लगाए गए हैं ये क्या है, तो ये जो है ना एस सी आर है, एस सी आर है, सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर। ध्यान रखिएगा इसमें जो गेट बनते हैं वो तीन बनते हैं, टर्मिनल तीन होते हैं, एनोड, कैथोड और गेट। यही गेट वाले सिरे को यहाँ दिखाया गया है। तो ये जो होता है ये एस सी आर अर्थात सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर युक्ति है। ऑप्शन जो दिया हुआ है डी ऑप्शन में दिया हुआ है सिलिकॉन नियंत्रित रेक्टिफायर, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था ये 279 क्वेश्चन पूछा गया था, कन्वर्टर का नाम क्या है। ये कन्वर्टर का जो नाम है ये आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे थ्री फेज सप्लाई इसमें दी जा रही है और यहाँ पे कम्यूटेटर है। कम्यूटेटर का काम होता है एसी टू डीसी या डीसी टू एसी, जो इसके इनपुट वो देंगे उसका ठीक अपोजिट आउटपुट पर देगा। तो ये जो मशीन जो है वो रोटरी कन्वर्टर है, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था ये क्वेश्चन है, इसका भी पीडीएफ बनाते वक्त क्वेश्चन डिलीट हो गया है। इसमें कह रहा है कि ये कौन सी मशीन है, तो आप यहाँ से ध्यान से देखें, यहाँ सप्लाई दिया हुआ है, ये फ्यूज हो जाएगा और इस सप्लाई के पैरेलल में ये वाइंडिंग हो जाएंगी, इसको हम कहेंगे रनिंग या मेन वाइंडिंग। सप्लाई के सीरीज में ये वाइंडिंग हो जाएगी, ये स्टार्टिंग वाइंडिंग हो जाएगी। स्टार्टिंग वाइंडिंग के ये सीरीज में कैपेसिटर हो जाएगा और कैपेसिटर के सीरीज में सेंट्रीफ्यूगल स्विच हो जाएगा। सेंट्रीफ्यूगल स्विच का जो काम होता है, ये मोटर अगर 75 से 80 परसेंट गति प्राप्त कर लेती है तो ये सेंट्रीफ्यूगल स्विच ओपन हो जाएगा और उस कंडीशन में सप्लाई से ये स्टार्टिंग वाइंडिंग डिस्कनेक्ट हो जाएगी और मोटर लगातार वाइंडिंग से सप्लाई से कनेक्ट रहेगी, रनिंग वाइंडिंग, और मोटर चलती रहेगी। अर्थात इसका मतलब हुआ कि ये कैपेसिटर जो है केवल स्टार्टिंग में लग रहा है, अर्थात कैपेसिटर स्टार्ट मोटर हो जाएगा। जो ऑप्शन जो दिया हुआ है, ऑप्शन डी पे आप देखेंगे तो दिया हुआ है capacitor start induction run motor, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन 219 नंबर में कह रहा है कि सार्वभौमिक मोटर में अपकेंद्रीय स्विच गति नियंत्रण विधि में संधारित्र का काम क्या होता है, इस कैपेसिटर का काम पूछ रहा है। तो यूनिवर्सल मोटर में, यूनिवर्सल मोटर का हिंदी होता है सार्वभौमिक मोटर। इस मोटर के यदि कांटेक्ट पॉइंट पर के पैरेलल में यदि कैपेसिटर लगाने का उद्देश्य ये होता है कि इसके कम कांटेक्ट पॉइंट पर यदि स्पार्किंग उत्पन्न होती है तो वो स्पार्किंग को कम करने का काम इस कैपेसिटर का काम होता है। तो इस कैपेसिटर का एक ही काम हुआ, कंटेक्ट पॉइंट पर स्पार्किंग को कम करना। यहाँ ऑप्शन मिट गया है, आप याद रखिएगा कि इस कैपेसिटर का काम कंटेक्ट पॉइंट पर स्पार्किंग उत्पन्न हुई उसको कम करने का काम ये कैपेसिटर का होता है। ये क्वेश्चन पूछा गया था, ये अड़सठ नंबर, इसमें कह रहा है कि ये डीसी मोटर के किस प्रकार का है, कौन सा है। तो इसमें देखिए ये सप्लाई दे दी गई, ये पॉजिटिव और ये निगेटिव। इसमें ये आर्मेचर वाइंडिंग हो गई, आर्मेचर वाइंडिंग को ए वन ए टू से डिनोट करते हैं और केवल आर्मेचर वाइंडिंग के समानांतर में ये शंट फील्ड वाइंडिंग लगा दी गई ए वन ए टू, और इन दोनों के सीरीज में सीरीज फील्ड वाइंडिंग लगा दी गई डी वन डी टू। इसका मतलब यह हुआ कि केवल आर्मेचर के समानांतर में शंट फील्ड वाइंडिंग हो गई, इसका मतलब ये शॉर्ट हो गया, और शॉर्ट में भी करंट का फ्लो एक डायरेक्शन में जा रहा है, इसलिए ये शॉर्ट कम्युलेटिव हो गया। तो ऑप्शन जो दिया हुआ है केवल शॉर्ट के फॉर्म में दिया है, शंट मोटर तो होगा नहीं, सीरीज मोटर होगा नहीं, अलांग होगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे आर्मेचर के ही केवल समानांतर में शंट फील्ड वाइंडिंग है, इसलिए शॉर्ट होगी, तो लांग भी नहीं होगा। डी जो ऑप्शन दिया है शॉर्ट शंट कंपाउंड मोटर, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, ये 69 नंबर भी क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि डीसी मोटर में ईएमएफ की गणना कीजिए। डीसी मोटर हो या डीसी जनरेटर हो, दोनों में ईएमएफ गणना करने का सेम फार्मूला होता है, EB equal to phi Z N P upon sixty A. EB जो होता है बैक ईएमएफ होता है, फाई जो है फ्लक्स है, जेड जो है चालक की संख्या है, एन जो है मोटर की गति है और पी जो है पोल है, और ए जो होता है वो पैरेलल रास्तों की संख्या होती है। यहाँ आप जो देखेंगे ऑप्शन जो देगा, ये ऑप्शन नंबर सी में आप देखिएगा ध्यानपूर्वक, तो E B equal to phi Z N P बटा सिक्सटी ए दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। और ध्यान रखिएगा डीसी मोटर हो या जनरेटर हो, दोनों में ईएमएफ ज्ञात करने का यही फार्मूला होता है।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो पचहत्तर नंबर, सत्तर नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि इस उपकरण का नाम क्या है, तो इस उपकरण का जो नाम है ये ग्राउलर है। और ग्राउलर जो होता है दो प्रकार का होता है, एक आंतरिक ग्राउलर होता है, एक बाह्य ग्राउलर होता है। बाह्य ग्राउलर जो होता है डीसी मशीन में शॉर्ट सर्किट, ओपन सर्किट और ग्राउंड टेस्ट करने के लिए किया जाता है। और आंतरिक ग्राउलर जो होता है एसी मशीन में short circuit test, open circuit test और ग्राउंड टेस्ट करने के लिए किया जाता है। यहाँ जो है ऑप्शन पीडीएफ बनाते वक्त मिट गया है इसका, याद रखिएगा। इस उपकरण जैसा भी अगर क्वेश्चन में ऐसा ड्राइंग आएगी, इस उपकरण का नाम पूछेगा तो इसमें आप बताइएगा ग्राउलर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था ये 61 क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि डीसी मोटर की गति की गणना करने के लिए कौन सा फार्मूला होता है, तो एन इक्वल टू होता है ई बी अपान फाई होता है। ये डीसी मशीन में गति ज्ञात करने का फॉर्मूला होता है जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, N equal to E B upon phi, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये बासठ नंबर, इसमें कह रहा है कि चार पोल डीसी मोटर की आर्मेचर में डुप्लेक्स लैप बाइंडिंग में कितने समांतर रास्ते होंगे। तो लैप बाइंडिंग होती है तो लैप बाइंडिंग में जितने पोल उतने रास्ते, लेकिन इसमें जो पोल है वो चार है, लेकिन इसमें एक कंडीशन लगाया कि वाइंडिंग जो है वो डुप्लेक्स है, तो चार पोल है तो चार रास्ता होगा, लेकिन डुप्लेक्स वाइंडिंग होने के कारण यहाँ दो से गुणा हो जाएगा, यानी चार दूनी का आठ, टोटल रास्ते हो जाएंगे आठ। अगर, अगर ट्रिप्लेक्स होता तो तीन से गुणा करते, ऐसे होता। फिलहाल यहाँ इसका जो आंसर होगा आठ होगा, जो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा एट। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था, ये चौंतीस नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि डीसी जनरेटर में इंसुलेशन प्रतिरोध को बेहतर बनाने के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है। डीसी जनरेटर में इंसुलेशन प्रतिरोध को बेहतर बनाने के लिए जब मोटरों की या जनरेटरों की रिवाइंडिंग की जाती है तो इसके स्टेटर में हम गर्म हवा को भेजते हैं ताकि उसमें से नमी समाप्त हो जाए, और अगर हम वाइंडिंग करेंगे और मोटर को सप्लाई से कनेक्ट करेंगे तो शॉर्ट सर्किट की संभावना कम रहेगी। अर्थात उसके स्टेटर में हम अच्छा इंसुलेशन प्राप्त करना चाहते हैं तो उसमें हीट को भेजा जाएगा उसके स्टेटर में। ऑप्शन जो यहाँ आप देखेंगे डी ऑप्शन में दिया हुआ है कि रख रखाव के दौरान मशीन में गर्म हवा देना, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें क्वेश्चन पीडीएफ बनाते वक्त मिट गया है, आप ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। इसमें आप देख रहे होंगे कि बाहर से डीसी सप्लाई दी जा रही है, तो जिस मशीन में बाहर से डीसी सप्लाई दी जाती है उसे हम कहते हैं सेपरेटली एक्साइटेशन जनरेटर। अगर बाकी जो ऑप्शन है जैसे शंट जनरेटर है, सीरीज जनरेटर है और कंपाउंड जनरेटर है, ये जो तीनों जनरेटर होते हैं ये सेल्फ एक्साइटेशन जनरेटर होते हैं। इसमें बाहर से डीसी सप्लाई की आवश्यकता नहीं होती। लेकिन यहाँ फिगर में आप देख रहे हैं तो इसमें बाहर से डीसी सप्लाई दिया जा रहा है, लेकिन ये तो जनरेटर है, लेकिन ये सेपरेटली एक्साइटेशन जनरेटर है क्योंकि इसमें बाहर से सप्लाई डीसी सप्लाई दिया जा रहा है। इसलिए ऑप्शन जो डी पे दिया हुआ है अलग से उत्तेजित जनरेटर मतलब सेपरेटली एक्साइटेशन जनरेटर, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये एट नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि जनरेटर द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। ध्यान रखिएगा जनरेटर जो होता है ना वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, यानी मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलता है। वो कौन होता है? वो जनरेटर होता है। ऑप्शन जो यहाँ आप देखेंगे डी ऑप्शन पे दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही होगा। क्यों? क्योंकि जनरेटर का जो काम होता है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का काम होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगर यह मोटर रहता तो मोटर का काम जो होता है वो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलना, ठीक जनरेटर का उल्टा मोटर का होता है। अर्थात मोटर का जो काम होता है electrical energy to mechanical energy. Next जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन रिपीट भी हो गया है कि डीसी जनरेटर में उत्पन्न ईएमएफ की गणना करने का फॉर्मूला क्या होता है। डीसी जनरेटर हो या डीसी मोटर हो, दोनों में ईएमएफ ज्ञात करने का formula EB equal to phi Z N P upon sixty A होता है। ईबी जो है बैक ईएमएफ है, एफ जो है फ्लक्स है, जेड जो है चालक की संख्या है, एन जो है मोटर की गति है, पी जो है वो पोल है और ए जो है पैरेलल रास्तों की संख्या है। यहाँ जो ऑप्शन आप देखेंगे ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है phi Z N P upon sixty है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ये फाइव नंबर भी रिपीट हुआ है क्वेश्चन। इसमें ईएमएफ की गणना करना है डीसी मोटर में। तो मोटर में बैक ईएमएफ की गणना करने के लिए ईबी इक्वल टू होता है V minus I A R A. ये मोटर के लिए होता है। अगर जनरेटर रहता तो यहाँ प्लस हो जाता है। फिलहाल यहाँ मोटर का पूछा है इसलिए यहाँ माइनस होगा। तो यहाँ जो माइनस दिया है ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये दो सौ छियासी नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि दिष्टकारी डायोड में एलईडी को कन्वर्ट करने के रूप में क्यों प्रयोग किया जाता है। एलईडी, एलईडी, एलईडी का फुल फॉर्म होता है लाइट इमिटिंग डायोड, और इसका जो काम होता है लो शक्ति पर, लो पावर पर हाई प्रकाश जनरेट करना, और ये जो होता है कम खर्चे में इसके द्वारा हम लाइट प्राप्त कर सकते हैं। तो ये जो होता है इसमें कह रहा है कि एलईडी के में कन्वर्टर्स के रूप में क्यों टाल दिया जाता है, यानी इसका जो है ऑप्शन जो ए है वो अधिक डोप्ड युक्ति है, नहीं, बी जो है बहुत कम शक्ति युक्ति है, मतलब लो पावर वाली ये डिवाइस होती है। कौन? एलईडी, लाइट इमिटिंग डायोड, और ये प्रकाश का जब उत्सर्जन करती है तो उस कंडीशन में एलईडी जो है फॉरवर्ड बायस में काम करती है। यहाँ जो होगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ये low power, very low power device होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया था वो दो सौ सतासी नंबर था। ये कह रहा है कि सिंक्रोनस मोटर का मुख्य अनुप्रयोग क्या है। सिंक्रोनस मोटर का याद रखिएगा, सिंक्रोनस मोटर का उपयोग पंचानवे परसेंट इसका हम प्रयोग पावर फैक्टर इम्प्रूवमेंट में करते हैं और पाँच परसेंट ही हम इसको लोड के रूप में प्रयोग करते हैं। ज़्यादातर में पावर कैपेसिटर सिंक्रोनस मोटर का प्रयोग हम पावर फैक्टर करेक्शन में ही करते हैं। ऑप्शन जो है लिफ्ट, लिफ्ट में हम इसका प्रयोग नहीं करते हैं, ये भी नहीं होगा। डी ऑप्शन पे आप देखेंगे तो दिया हुआ है पावर फैक्टर करेक्शन डिवाइस, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ज़्यादातर में हम सिंक्रोनस मोटर का प्रयोग पावर फैक्टर सुधार में ही करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा था वो 288 नंबर क्वेश्चन पूछा था। इसमें कह रहा है कि मोटर जनरेटर का लाभ क्या है। तो मोटर जनरेटर का जो लाभ होता है इसका शॉर्टकट लिखा जाता है M G set, motor generator set. इसमें क्या होता है कि इसमें थ्री फेज इंडक्शन मशीन होती है और उसके शाफ्ट पे एक शंट या कंपाउंड जनरेटर लगा रहता है। इससे ये फ़ायदा होता है कि हम इससे आसानी से डीसी सप्लाई जनरेट कर लेते हैं। ऑप्शन जो ए है शोरहीन, ये तो मूवेबल मशीन है तो शोर होगा ही, और मूवेबल मशीन है तो इसकी दक्षता उच्च नहीं होगी, लो होगी, ये भी गलत हो जाएगा। कम रख रखाव की आवश्यकता, कम रख रखाव की आवश्यकता नहीं होगी, इसमें रख रखाव की आवश्यकता अधिक होती है क्योंकि जनरेटर है तो इसमें ब्रश भी है, कम्यूटेटर भी है, कम ज़्यादा घिसना इसमें बराबर देखने की आवश्यकता होती है, तो ये भी नहीं होगा। डी जो ऑप्शन दिया हुआ है डीसी आउटपुट वोल्टेज को आसानी से नियंत्रित किया जा सकता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो दोस्तों यही क्वेश्चन थे जो 27 जनवरी के cbt एग्जाम आपके ट्रेड थ्योरी इलेक्ट्रीशियन में पूछे गए थे और हमको ये क्वेश्चनों को स्टूडेंट ने हमारे पास भेजा हुआ था। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को आप अच्छे से देखिएगा और समझिएगा। पेपर में जाने से पहले इस क्वेश्चनों को एक बार अच्छे से आप देख कर ही ज़रूर जाइएगा। आप एग्जाम में बैठेंगे तो आपको इसमें से 100% क्वेश्चन रिपीट मिलेंगे ही मिलेंगे। और साथ ही दोस्तों आपसे निवेदन रहेगा कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा आप सब्सक्राइब भी कीजिएगा। दोस्तों सभी स्टूडेंट से मेरा ये अनुरोध है कि वो सभी स्टूडेंट इस चैनल को अधिक संख्या में सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपको यूट्यूब पे trade theory, electrician trade theory और वर्कशॉप कैलकुलेशन लाइव क्लास शाम को सात बजे पर डे दे सकें। तो इसी उम्मीद के साथ कि आप इस का हमको कोई सकारात्मक आप रिजल्ट देंगे, तो इसी उम्मीद के साथ हम इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।